नमस्कार दोस्तों, RanBhoomi maths में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं ये बहुत बड़ा वीडियो नहीं है, मात्र 10 से 12 मिनट का ये वीडियो होगा। दोस्तों सिर्फ आज मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा और उस ट्रिक से दोस्तों आप चार चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, सबसे पहले ratio एंड proportion, फिर उसके बाद profit and loss वाला चैप्टर, और उसके बाद आपको मिल जाएगा आयु यानी एज से संबंधित प्रश्न, और एक प्रश्न हो जाएगा आपका दोस्तों मिश्रण से। तो देखिए दोस्तों, ये चार तरीके के चैप्टर का जो भी क्वेश्चन है एक जो एक जैसा लगभग आता है। आज मैं आपको एक ऐसा जादुई तरीका बताऊंगा दोस्तों जिससे आप इस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसा कि पहला क्वेश्चन आप सभी देख पा रहे हैं कि यहां पर दिया गया है कि एक बर्तन में दूध और पानी का मिश्रण आठ अनुपात तीन के अनुपात में है। तो देखिए दोस्तों, यहां मैं लिख सकता हूं ये मिल्क है और ये वाटर है, किस अनुपात में है दोस्तों, आठ अनुपात तीन। देखिए लिख लिया। इसमें तीन लीटर और पानी मिला दें तो यह अनुपात कितना हो जा रहा है दोस्तों, लिख लो यहां पर दो अनुपात एक हो जा रहा है। ध्यान दीजिएगा बच्चों, बहुत ही अच्छा तरीका है। क्या हो जा रहा है दोस्तों, तीन लीटर पानी मिलाने से दो अनुपात एक हो जा रहा है। तो आपसे पूछा जा रहा है दूध की मात्रा ज्ञात करें, चार ऑप्शन आपको दिया गया है। तो देखिए दोस्तों ट्रिक में क्या है, कॉन्सेप्ट को समझिए, वही ट्रिक है। देखिए दोस्तों इसमें क्या है, पहले आप ये देखिए कि मिल्क में कितनी वृद्धि हुई या पानी में कितनी। तो देखिए जो वृद्धि हुई है इसे आप लिख लो। देखो प्लस तीन में यहां लिख दे रहा हूं, यानी कि तीन लीटर पानी मिलाया गया है और मिल्क नहीं मिलाया गया, यानी मैं जीरो कह सकता हूं। क्लियर है? जो भी वृद्धि या कमी होगी आपको यहां ऐसे लिख देना है। अब दोस्तों मेथड नंबर वन क्या करना है, आप दोनों ही अनुपातों को क्रॉस गुना कर देंगे और उसका अंतर निकाल देंगे। देखिए दोस्तों जैसे मैं कर रहा हूं, आठ एक कम आठ यहां लिख दिया और दो तिया छह लिख दिया और दोनों का अंतर निकालिए, यानी ये क्या हो गया, दो ratio हो गया, यानी ratio का अंतर कितना आ गया दोस्तों, दो। स्टेप वन क्लियर है। स्टेप टू में क्या करना है, आपको यही अंतिम ratio से जो वृद्धि या कमी है उसे गुणा करना है। तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों, स्टेप नंबर टू में क्या कर रहा हूं, देखिए दो को तीन से गुणा करेंगे और एक को जीरो से। तो देखिए दोस्तों एक में जीरो से गुणा किया जीरो हो गया, दो में से तीन को गुणा किया तो दो तिया छह हो गया। अब इनका अंतर निकालना है, यानी छह में से जीरो घटाएंगे तो दोस्तों छह ही ना होगा। तो यही देखिए दोस्तों दो अनुपात जो है आपका किसके बराबर हो जाएगा, छह का। तो एक अनुपात किसके बराबर होगा, तो दो तिया छह यानी तीन का। क्लियर है दोस्तों, यहां तक आराम से समझा रहा हूं। देखिए एक अनुपात किसके बराबर है, तीन का। तो पूछा गया है दूध की मात्रा ज्ञात करें, तो आप ये बताओ दोस्तों दूध की मात्रा कितनी है। देखिए यहां पर मिल्क आठ है तो एक अनुपात तीन के बराबर है, तो आठ अनुपात किसके बराबर होगा, तो आठ तिया चौबीस, यानी कि वहां मिश्रण में दूध की मात्रा कितनी है, तो चौबीस लीटर है। आ गई दोस्तों बात समझ में।
बहुत ही मजेदार तरीका बताया है दोस्तों, इसे अगर आप समझ जाएं चुटकियों में सॉल्व करेंगे। आइए मैं आपको दूसरा क्वेश्चन भी दिखाता हूं दूसरे चैप्टर का, उसे भी ऐसे ही बनाऊंगा। तो आइए दोस्तों अगले क्वेश्चन पे देखिए दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन भी बहुत मजेदार है। देखिए ए और बी की आय का अनुपात दिया है तीन अनुपात दो, तो मेरे बच्चों यहां लिख लो ना, ये ए है और ये बी लिख लो। ए का आय का अनुपात है तीन और तीन है और बी का है दो, तो यानी तीन अनुपात दो मैं लिख सकता हूं। क्लियर है। अब देखिए कहा जा रहा है दोनों की आय में क्रमशः 500 और 1000 रुपए की वृद्धि कर दी गई, तो नया अनुपात हो रहा है तो मेरे बच्चों आप यहां लिख दो ना ग्यारह अनुपात आठ। क्लियर है। अब देखिए तीन में कितना वृद्धि हुआ है एक ही आय में, तो 500 का, तो प्लस 500। क्लियर। अब बी की आय में कितना वृद्धि हुआ दोस्तों 1000, तो यहां पर प्लस 1000 आप लिख लीजिए। क्लियर है। अब वही स्टेप नंबर टू, ये तो आप लिखने समझ गए दोस्तों। अब आपको क्या करना है कि अब सिंपल दोस्तों क्रॉस गुणा कर दीजिए अनुपातों का। तो देखिए आठ तिया चौबीस, ग्यारह दूना बाईस, यानी चौबीस और एक आया बाईस। हमेशा अंतर निकालेंगे तो क्या आ गया, दो ratio आ गया दोस्तों। क्लियर है। ये दो ratio किसके बराबर होगा, तो देखिए दोस्तों अब मैं आपको जो समझा रहा हूं दोनों का वृद्धि से गुणा करेंगे, हमेशा नए वाले माने अंतिम वाले नीचे वाले से। तो देखिए यहाँ हो गया ग्यारह में एक हजार से गुणा किए तो कितना हो गया दोस्तों ग्यारह हजार, और यहाँ आठ से पाँच सौ में गुणा किए कितना हो गया दोस्तों आठ पंचे चालीस, चार हजार। तो ग्यारह हजार में से चार हजार घटेगा तो कितना आएगा दोस्तों सात हजार। यानी ये जो दो अनुपात का अंतर आया वो कितने के बराबर है दोस्तों सात हजार का। तो आपसे पूछा जा रहा है कि भैया मुझे ए की आय बताइए, ए की आय क्या होगी। देखिए ए की आय ज्ञात करें तो ए की आय कितनी थी दोस्तों तीन थी। तो देखिए जब दो अनुपात आपका बराबर है सात हजार का, तो यहां पर देखिए कितना हो जाएगा दोस्तों, तो जब दो अनुपात बराबर है सात हजार का तो इसलिए तीन अनुपात, तो डायरेक्ट आप निकाल लीजिए, इसलिए तीन अनुपात एक एक नियम से, तो सात हजार गुणा तीन बटा दो, दो से कट जाएगा, दो तिया छः, दो पंचे दस, जीरो जीरो पैंतीस सौ, तीन से गुणा कर दीजिए। देखिए दोस्तों कितना आ जाएगा, जीरो जीरो तीन पचे पंद्रह, तीन दो नौ एक दस, यानी दस हजार पाँच सौ। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए यहाँ पर दस हजार पाँच सौ रुपये। क्लियर है दोस्तों? बताइए दोस्तों मजा आ रहा है ना? इसी टेक्निक से देखिए दोस्तों मैंने बर्तन वाला सवाल भी, बर्तन यानी मिक्सचर, दूध तथा पानी वाला सवाल भी कर दिया, allegation यानी कि मिक्सचर चैप्टर। देखिए यहाँ पर चार चैप्टर जो मैंने नाम लिया है, ठीक है, अनुपात तथा समानुपात, लाभ तथा हानि, एज और मिक्सचर। तो देखिए अनुपात समानुपात का ये math आप बिल्कुल इस तरीके के सवाल आते हैं बना लेंगे। फिर देखिए मिश्रण में भी ऐसा सवाल आता है दोस्तों कि पानी मिला दें या डेटॉल मिला दें, कुछ भी जैसा रहेगा। देखो दोस्तों चुटकियों में बनेंगे। क्लियर है दोस्तों? अब आपका रह गया एक एज वाला और एक profit and loss का। कौन सा एज में तो लगभग मैक्सिमम सवाल आप ऐसे बना सकते हैं, profit and loss का भी वो यूनिक सवाल आपको बताऊंगा जिसे देख के आप आंसर कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों चलते हैं अगले वीडियो की ओर।
देखिए दोस्तों, तीसरा जो मैंने टाइप बताया था आपको कि एज, एज का भी आप इससे क्वेश्चन बना सकते हैं इस तरीके से, बहुत ही आसान है दोस्तों, समझिएगा। देखिए कहा गया छह वर्ष पूर्व रमेश और मीनल की आयु, तो देखिए ये मैं लिख दिया रमेश, ये मैं लिख दिया मीनल। रमेश और मीनल की आयु का अनुपात था छह अनुपात पांच। कब दोस्तों? छह वर्ष पहले, यानी माइनस सिक्स, माइनस मैंने छह वर्ष पहले की बात कर रहा हूं। तो देखिए कि रमेश और मीनल की आयु का अनुपात कितना है दोस्तों, छह अनुपात पांच। अब कहा गया चार वर्ष के बाद, यानी कि दोस्तों प्लस फोर, चार वर्ष आगे बढ़ेंगे तो प्लस फोर हो जाएगा। चार वर्ष के बाद उनकी आयु का अनुपात हो जा रहा है ग्यारह अनुपात दस। तो देखिए दोस्तों क्लियर है, ग्यारह अनुपात दस। तो कहा गया है मीनल की वर्तमान आयु बताइए, यानी मीनल की वर्तमान आयु पूछी जा रही है। तो देखिए दोस्तों सवाल अनेक, कंसेप्ट एक, क्या है इसे मैं यही तो वृद्धि और कमी यही तो आपको निकालना है। तो यहाँ रुपया पैसा नहीं, उम्र है। तो ये देखो ना कि रमेश की जो आयु है, अनुपात जो है छह से ग्यारह कितने वर्षों में हो रहा है। तो देखिए छह साल पहले, तो अभी आएंगे तो छह जोड़ेंगे, और फिर पूछा गया चार साल के बाद का, यानी छह और चार दस, यानी इसमें कितनी वृद्धि हो गई दस। तो उसी प्रकार मीनल में भी कितनी वृद्धि होगी दस। अब बस क्वेश्चन आपका पहले जैसा ही हो गया, कुछ नहीं करना है, दोनों अनुपात को क्रॉस गुणा करिए, ग्यारह पचे पचपन लिख दीजिए, दस छके साठ ऊपर लिख दीजिए, दोनों का हमेशा अंतर निकालना है। साठ में से पचपन गया दोस्तों, आ गया पांच, यानी अनुपात पांच कितना के बराबर होगा। तो जब अनुपात जैसे ही आप निकाल लेंगे तो फिर इसे गुणा करना है, जो वृद्धि और कमी होगी नीचे वाले से। देखिए दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा। तो देखिए दस दैया सौ, ग्यारह दैया एक सौ दस, यानी एक सौ दस में से सौ घटाएंगे तो कितना होगा दस, यानी ये वृद्धि और कमी ये पांच अनुपात के कमी के या वृद्धि के कारण आई है, यानी कि ये जो अनुपात का जो अंतर होगा वो इनका वृद्धि या कमी के अंतर के समान होगा। बस आ गया ना दोस्तों, पांच ratio का वैल्यू दस आ गया। अब आपसे क्या पूछा गया है मेरे बच्चों, ध्यान दीजिएगा। <clears throat> तो एक ratio कितना के बराबर होगा, पांच दूनी दस, दो का। क्लियर है दोस्तों। अब पूछा गया है मीनल की वर्तमान आयु, तो पहले मीनल का अनुपात देखिए ना भैया कितना है, पांच है। मीनल की आयु का अनुपात कितना है पांच, तो एक ratio दो है तो पांच ratio कितना होगा, पांच गुना दो यानी कि दस वर्ष। क्लियर है। तो ये दस वर्ष कब होगा दोस्तों, पांच ratio पांच ratio कब है, छह साल पहले, यानी छह साल पहले की आयु आ गई उसकी दस, तो अभी कितनी होगी, तो छह साल जोड़ दीजिए दोस्तों, तो कितना हो गया दस और छह सोलह वर्ष। क्लियर है दोस्तों, मजे में बना लिया ना। इसे आप ऐसे भी बना सकते हैं कि पांच ratio दस है तो दस ratio कितना होगा दोस्तों, तो दस ratio आपका कितना हो जाएगा, देखिए एक ratio दो है तो दस ratio कितना हो जाएगा, दस दूना बीस हो जाएगा। तो ये बीस वर्ष कब निकाल रहे हैं दोस्तों, चार साल बाद, प्लस है यानी चार साल बाद, तो उसमें से चार घटा दीजिए तो वर्तमान उम्र सोलह साल, ऐसे भी आप निकाल सकते हैं। आ गई ना दोस्तों बात समझ में, मजा आ रहा है ना। तो देखिए तीन चैप्टर का तीन टाइप का क्वेश्चन मैंने आपको सिर्फ एक ही मेथड से बता दिया। ये डोज है दोस्तों, इसे अच्छे से लीजिए, टॉनिक है, विटामिन है, आपको बहुत काम आएगा। आइए एक और जो profit and loss का क्वेश्चन है उसे देखते हैं। देखिए दोस्तों, यही वो क्वेश्चन है profit and loss का जो आप इस तरीके से बना सकते हैं दोस्तों। बिल्कुल देखो दोस्तों, ट्रिक एक चैप्टर चार, ट्रिक एक चैप्टर चार, चार चैप्टर का क्वेश्चन सिर्फ एक आंधी ट्रिक से सॉल्व कर रहा हूं दोस्तों। तो इसे अच्छे से समझना, परीक्षा में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, वहां आपको ये बना करके दिखाना है। आइए दोस्तों, बहुत ही प्यार से समझेंगे दोस्तों। देखिए कहा गया किसी वस्तु को ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ प्रतिशत लाभ पर बेचा गया। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, पहले आप ये समझो। देखो सीपी माने क्रय मूल्य, एसपी माने विक्रय मूल्य, इतना तो आप सभी जानते होंगे दोस्तों। तो देखिए जब कहा जा रहा है कि ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ प्रतिशत लाभ पर बेचा गया, तो इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? देखिए नौ रुपया हो जाता है सीपी और एक रुपया प्रॉफिट हो जाता है, यही ना हम लोग जानते हैं दोस्तों। तो देखिए जब मैं यहाँ थोड़ा लिख के आपको समझा रहा हूँ, ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ, अगर आप इसे परसेंट को तोड़ते हैं तो हो जाएगा सौ बटे में नौ सौ कट के एक बटा नौ ही आएगा। इसलिए मैं सिर्फ इस पोर्शन की बात करूंगा कि सीपी आपका हो गया नौ रुपया और लाभ हो रहा है एक, तो नौ और एक दस, यानी दस रुपए में आपने उसे बेचा होगा। क्लियर है दोस्तों? देखो हमें क्रय मूल्य भी मिल गया, विक्रय मूल्य भी मिल गया, अनुपात आ गया। उसके बाद देखिए अब क्या कहा गया कि अगर क्रय मूल्य तेरह सौ रुपए तथा विक्रय मूल्य तीन हजार रुपए कम हो तो हानि हमें नौ पूर्णांक एक बटा ग्यारह प्रतिशत होती। तो मेरे बच्चों नौ पूर्णांक एक बटा ग्यारह का मतलब क्या हो गया दोस्तों, ये एक बटा ग्यारह हमें देखना है। तो नीचे क्या होता है ग्यारह क्या होता है दोस्तों, क्रय मूल्य, और ग्यारह रुपए में जब आप बेच रहे हैं तो आपको हानि हो रही, ये हानि का प्रतिशत है तो हानि होगी एक रुपए, तो यानी कि आपने उसे कितने में बेचा है तो हानि यानी कि विक्रय मूल्य कम होगा क्रय मूल्य से, तो ग्यारह में से एक गया, यहां कितना लिख देंगे दोस्तों दस रुपया। बोलो भैया ये तो लाभ हानि का तो कंसेप्ट क्लियर है। अब देखो भैया फिर से वही तरीका, सीपी बोल रहा है तेरह सौ रुपए कम हो, कम यानी कि माइनस, और कहा गया अगर विक्रय मूल्य तीन हजार रुपए कम हो तो तीन हजार यानी माइनस। अब प्लस हो माइनस हो, कमी हो वृद्धि हो, दोनों ये अंतर समान हो या ना हो, कुछ भी नहीं देखना है दोस्तों। हर चीज में ये काम आएगा, हर इस तरीके के सवाल में, चाहे ये अंतर दोनों का वृद्धि कमी समान हो या विपरीत हो, उसे कोई मतलब नहीं है। क्लियर दोस्तों? अब अब आ गए दोस्तों, बस अब कुछ नहीं करना, क्रॉस गुना करो, ग्यारह दहिया एक सौ दस, नौ दहिया नब्बे, ग्यारह में से एक सौ दस में से नब्बे गया कितना हो गया बीस, यानी कि ये जो अनुपात हो गया अंतर इनके कितना हो गया दोस्तों बीस का। अब दोस्तों हमें क्या करना है, अब हमें इसी अनुपात लास्ट वाले अनुपात को ये वृद्धि और से गुणा करना है। तो ग्यारह तिया कितना होता है दोस्तों तैंतीस हजार, ग्यारह तिया तैंतीस और तीन शून्य यानी तैंतीस हजार। इसको जरा गुणा करिए तो कितना हो जाएगा दोस्तों तेरह हजार, तेरह दहिया एक सौ तीस और डबल जीरो तेरह हजार, घटा दो भैया कितना हो गया बीस हजार। तो बीस अनुपात बराबर है बीस हजार का, तो एक अनुपात कितना के बराबर होगा दोस्तों? एक अनुपात बीस एक कम बीस यानी कि एक हजार का बराबर होगा। बोलो आ गया मैजिकल चीज, सवाल समझ में आ गया। एक अनुपात का मान जैसे ही आपने निकाल लिया, आपको क्या पूछा जा रहा है? वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। तो मेरे बच्चों ये बताओ वस्तु का क्रय मूल्य कितना है यहाँ? नौ। तो यानी कि सीपी कितना हो जाएगा? एक हजार गुने में नौ यानी कि नौ हजार रुपए। बोलो क्लियर है दोस्तों? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगर विक्रय मूल्य पूछ दे तो यहां विक्रय मूल्य भी निकाल सकते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो दोस्तों देखिए मेरा ये एक बिल्कुल छोटा सा आज प्रयास था कि ये जो चार चैप्टर पे जो क्वेश्चन आते हैं दोस्तों इस तरीके के, तो क्यों ना कोई एक ही मेथड ऐसा बताया जाए जिससे चारों चैप्टर के ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। इसलिए दोस्तों ये वीडियो मैंने बनाया। अगर अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक जरूर करना, और अच्छा लगे तो कमेंट करना, और जो इस चैनल पर नए हैं उन्हें अगर सच में ये मेथड अच्छा लगा तो दोस्तों subscribe जरूर करिएगा, share जरूर करिएगा। चलिए तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में नए चैनल, नए Concept, नए लॉजिक, नए ट्रिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।